नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. एक बहुत ही बड़ा दिन है आसाम के लिए, हमारे देश के लिए भी ये एक बहुत बड़ी खुशी की बात है। एक डील साइन हुई है आसाम की सरकार, Central गवर्नमेंट और ULFA के बीच में। तो दोस्तों आज हम इस विषय पर विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले तो हम शुरुआत करेंगे नॉर्थ ईस्ट के मैप से। तो as you can see here this is Arunachal Pradesh और उसके नीचे पड़ता है आसाम। हम बात कर रहे हैं आसाम के बारे में। आसाम की एक चीज आप ऑब्जर्व कीजिए कि जो इंटरनेशनल बाउंड्री है वो ये शेयर करता है भूटान के साथ, और यहां पर आप देखिए ये बांग्लादेश के साथ इस तरफ इंटरनेशनल बाउंड्री है, और यहां पर भी as you can see Bangladesh के साथ इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करने वाला ये हमारा इंटरेस्टिंग राज्य है जिसका नाम है Assam, right. And you can see Meghalaya यहां पर है, फिर अरुणाचल प्रदेश जो है उसके साथ भी बॉर्डर शेयर करता है, नागालैंड के साथ, मणिपुर के साथ, मिजोरम के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है और त्रिपुरा के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है। तो ये एक बहुत ही एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन बन जाता है आसाम का, राइट। तो ये हो गया आसाम का मैप। अब बात करते हैं लेटेस्ट जो खबर है उसके बारे में। जो ब्रेकिंग न्यूज है, सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि ULFA का जो प्रो टॉक्स फैक्शन है, ULFA का एक ऐसा फैक्शन है जो बातचीत पर विश्वास रखता है, जो डिस्कशन पर विश्वास रखता है। तो ऐसा जो एक बहुत बड़ा फैक्शन है ULFA का, उसने एक ट्राइपार्टाइट मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट जो है वो साइन किया है Central गवर्नमेंट और आसाम की सरकार के साथ। तो आप समझ लीजिए कि ये जो अब एग्रीमेंट हुआ है ये मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट है, तो इसमें तीन पार्टीज हैं, इसीलिए इसको ट्राइपार्टाइट कहते हैं। तो एक तरफ है हमारी Central गवर्नमेंट, एक तरफ है आसाम की सरकार, आसाम की government, right, and you have UFLA। तो इनके बीच में ये एग्रीमेंट जो है वो साइन हुआ है। एज you can see हमारे होम मिनिस्टर साहब यहाँ पर हैं, union home minister of course, Assam के चीफ मिनिस्टर हैं, और you can see ULFA के प्रोमिनेंट लीडर्स जो हैं वो भी आपको इसमें नजर आते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा एग्रीमेंट जो है वो हुआ है। एक लंबे समय से ही ये जो एक इश्यू चल रहा था, तो उस पर फाइनली एक डील जो है वो साइन हो चुकी है। अब दोस्तों ULFA के बारे में बात करते हैं, उससे पहले बहुत ही quickly we have launched limitless leadership program. देखिए दुनिया के जो बड़े बड़े ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं, ये ULFA वाला जो इश्यू है ना वो सॉल्व इसलिए हो पाया क्योंकि जो लीडर्स हैं उन्होंने राइट डिसीजंस लिए, लीडर्स जो हैं उन्होंने अपनी टीम को राइट विजन दिखाया। वैसे ही हमारी पर्सनल लाइफ है, प्रोफेशनल लाइफ है, हर क्षेत्र में लीडरशिप जो है वो एक ऐसी क्वालिटी है, एक ऐसी स्किल है जिसके माध्यम से हम बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस जो हैं उनको सॉल्व कर सकते हैं। तो ये जो लिमिटलेस लीडरशिप प्रोग्राम है इसके साथ जुड़ी हुई सारी डिटेल्स आपको Study Glows के मोबाइल ऐप पर मिल जाएगी। अब बात करते हैं ULFA के बारे में। तो ULFA जो है it is an oldest insurgent group in Assam, right. ये जो ऐसा ग्रुप है जिसको ULFA को तो सरकार ने टेररिस्ट घोषित कर दिया था, और ये एक आर्म्ड सेपरेटिस्ट ग्रुप है जिसकी स्थापना 1979 में हुई, आसाम में हुई इसकी स्थापना। इसके फाउंडर्स की बात करें तो एक है परेश बारुआ। दोस्तों, ये परेश बारुआ साहब जो हैं उनके बारे में हम अलग से बात करने वाले हैं आज ही की जो हमारे डिस्कशन है उसमें। ये जो अभी डील साइन हुई तो अमित शाह और जो आसाम के चीफ मिनिस्टर हैं तो उनके साथ साथ अरबिंदा राजखोवा साहब जो हैं वो भी इसमें इन्वॉल्व थे, राइट। तो उन्होंने भी इस डील को साइन किया है। ULFA का जो प्रो टॉक फैक्शन है तो उसके लीडर अगर कोई है तो that is Arabinda. तो ये कुछ ऐसे नाम हैं जिन्होंने 1979 में ये जो ग्रुप है ULFA उसकी स्थापना की, ठीक है। लेकिन एक जो नाम अभी मिसिंग है या फिर एक व्यक्ति जो मिसिंग है that is Paresh Baruah. अब ये सिर्फ नाम जो है वो अभी आप अपने दिमाग में होल्ड करके रखिए, will talk about it in a minute. तो ये जो ग्रुप है इसका मेन लक्ष्य क्या था जब इसकी स्थापना हुई? तो मेन लक्ष्य ये था कि जो आसाम के लोग हैं, इंडिजीनियस असमीज असमीज पीपल हैं, तो उनके लिए एक अलग से देश बनाना चाहते थे। तो बेसिकली भारत से आसाम जो है उसको वो तोड़ना चाहते थे कि एक अलग देश हमें प्रोवाइड कर दीजिए, यहाँ पर हम रहेंगे और जो इंडिजीनियस आसामी लोग हैं तो उनके जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उनका जो ट्रेडिशन है, राइट, तो ये चीज़ जो है वो ये डिमांड कर रहे थे ये ULFA ग्रुप और उनके लोग। और एक्टिविटीज जो उनकी थी वो थी एक्सटोर्शन, किडनैपिंग, लोगों की हत्या कर देना, और इसी के साथ साथ Assam is very famous for chai, right, चाय के बागान के लिए फेमस है। तो ये जो चाय के बागान है इस राज्य में, तो जो कंपनीज के साथ जुड़े हुए लोग हैं तो उनको टारगेट करना, एक्सटोर्शन करना, किडनैपिंग करने का, किसी की हत्या कर देना, तो इस प्रकार से पैसे जो है वो बटोरे जाते थे। 1990 में उस समय की जो न्यू दिल्ली में Central गवर्नमेंट थी तो उसने आसाम में जो पीपल्स काउंसिल की सरकार थी तो उसको डिसमिस कर दिया और सारे जो पावर्स हैं वो Central गवर्नमेंट ने अपने पास ले लिए। तो तब से ULFA जो है उसने वायोलेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया और 1990 में ही इसको एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन और बैंड ऑर्गेनाइजेशन घोषित किया था। फिर दोस्तों 2011 में एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ। 2011 में एक ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट हुआ, इसको कहते हैं सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशंस। तो ये भी ऐसा ही ट्रायंगल बना, Central गवर्नमेंट, आसाम की सरकार और एक तरफ ULFA, तो इनके बीच में ये SOO हुआ। और 12 सालों से, जी हाँ दोस्तों, 12 सालों से डिस्कशंस चल रही थी, 12 सालों से नेगोशिएशंस चल रहे थे कि अब ये सारी चीजों जो है तो उसका अंत लेकर आए हम। और फाइनली ऐसा हुआ, फाइनली एक ऐसा दिन आ गया जब ये एक बहुत बड़ी डील जो है वो साइन हुई है। That's why it is called historic day for Assam. अब ये जो डील हुई है उसके बारे में बात करते हैं। हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जो हैं उन्होंने कहा कि एक नए दिन की शुरुआत हुई है आसाम में, राइट, और अब वायलेंस जो है वो यहाँ पर खत्म होगा। एक लंबे समय से हमारा पूरा जो आसाम है तो वहां पर अलग अलग जगहों पर वायलेंस हमें देखने को मिल रहा था, और अब ये जो ULFA के साथ जो डील साइन हुई है, ये मेमोरेंडम जो साइन हुआ है, तो इससे पूरे नॉर्थ ईस्ट में एक नए सवेरे की शुरुआत हुई है, आप कह सकते हैं एक नया सूर्योदय यहाँ पर हुआ है। और 1979 जब से इसकी स्थापना हुई है ये ULFA की, तब से लेकर आज तक लगभग लगभग समझ लीजिए दस हजार से ज्यादा लोग जो हैं उनकी मृत्यु हुई है because of this violence. तो ये जो एक पीड़ा है, एक लंबे समय से state government, central government, ULFA और दूसरे जो आसाम के लोग हैं और इन जनरल नॉर्थ ईस्ट के लोगों को बहुत सारे इश्यूज फेस करने पड़े, तो ये सारी चीज़ें जो है वो अब खत्म हो जाएगी। उन्होंने ये भी एश्योरिटी दी है ULFA के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो हैं वो जल्द से जल्द टाइम बाउंड मैनर में सारे जो प्रोग्राम्स हमने डिस्कस किए वो सारे प्रोग्राम्स लॉन्च किए जाएंगे। एक कमेटी जो है इसकी स्थापना की जाएगी ताकि मेक श्योर किया जा सके कि जो जो चीज़ें एग्रीमेंट में साइन हुई है वो सारी चीज़ों को जल्द से जल्द फुलफिल किया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि उनको बहुत खुशी हुई, होम मिनिस्टर ने कहा कि ULFA जो है उसने सरकार पर भरोसा रखा और सरकार जो है वो उनका भरोसा नहीं तोड़ेगी। जो चीफ मिनिस्टर हैं आसाम के शर्मा साहब, तो उन्होंने ये बताया कि मोदी साहब की अध्यक्षता में या फिर उनकी लीडरशिप के तहत एक हिस्टोरिक एग्रीमेंट जो है वो साइन किया गया है। और आप समझ लीजिए 8,757 56 मेंबर जो है मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस के, तो इन्होंने ये हथियार छोड़े हैं और मेन स्ट्रीम जो है उसको उन्होंने ज्वाइन कर लिया है। तो ये एक एज यू कैन अंडरस्टैंड एक बहुत बड़ा कदम जो है वो उठाया है, एक बहुत बड़े लेवल पर यहाँ पर एक चीज़ें जो है वो पहुंच चुकी हैं। एक ही चीज़ है, एक ही बड़ा खतरा है, and that is the hard line faction. जी हाँ, ULFA जो है तो उसका एक हार्ड लाइन फैक्शन है और ये हार्ड लाइन फैक्शन जो है ये परेश बारुआ जो है तो उनके द्वारा ऑपरेट किया जाता है। परेश बारुआ जो है ये एक बहुत ही प्रोमिनेंट, बहुत ही स्ट्रॉन्ग और एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल फिगर रहे हैं इस पूरी आसाम की सेपरेटिस्ट मूवमेंट में, और अभी पूरी कोशिश की जा रही है कि उनको भी नेगोशिएशन टेबल तक लेकर आए। अभी देखिए दोस्तों, ये जो डील हुई है ना, ये ULFA के प्रो टॉक सेक्शन आसाम की सरकार और Central गवर्नमेंट के बीच में हुई है। ये जो परेश बारुआ है, उनकी जो टीम है, उनका जो ग्रुप है, उसने इस डील को साइन नहीं किया है। तो चलो एक लेवल तक तो हम पहुंच गए, ये 12 सालों के अंदर ये जो नेगोशिएशन हुआ है तो यहां तक चीजें पहुंची हैं। होपफुली आने वाले समय में सरकार की पूरी कोशिश है कि जल्द से जल्द परेश बारुआ जो है तो उनको भी ये नेगोशिएशन टेबल पर लेकर आए और उनके साथ भी एक अच्छी डील हो जाए, तब सारी चीजें जो है वो हमेशा के लिए यहाँ पर सॉर्ट आउट हो जाएगी। अभी ये बताया जाता है कि परेश बारुआ जो है ये चाइना और म्यांमार के बीच में जो बॉर्डर है तो वहां पर अभी फिलहाल वो वहां पर है, वहां पर उनका लोकेशन जो है वो बताया जा रहा है। बट लेट्स होप कि जल्द से जल्द ये इनके साथ भी एक एग्रीमेंट जो है वो हो जाए ताकि ये आसाम जो है उसकी फुल पोटेंशियल फुल पोटेंशियल से उसकी तरक्की जो है वो हो सके। So that's everything in today's discussion dear friends. Limitless leadership के टोटल सेवन लेक्चर्स हमने डिलीवर कर दिया है और बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ों के बारे में बात की है, राइट। कुछ ऐसे साइंटिफिक केमिकल्स के बारे में हमने बात की है जो मदर नेचर ने हमारे अंदर इंजेक्ट किए हैं, राइट। तो उनका क्या कनेक्शन है लीडरशिप के साथ, ये सारी चीज़ें आई एम श्योर आपने कभी नहीं सुनी होगी। तो ये लेवल की बातें, ये लेवल का जो कंटेंट है वो आपको लिमिटलेस लीडरशिप में पढ़ने को मिलता है। और आने वाले जो लेक्चर्स हैं उसमें तो कुछ ऐसे सिस्टम्स आपको सिखाई जाएगी जिनको आप जब आपके जीवन में उतारोगे तब लिमिटलेस लीडरशिप, आपकी जो लीडरशिप की जर्नी जो है उसका एक थियरी से एक्शन की तरफ, राइट, थियरी से प्रैक्टिकलिटी की तरफ, उसमें आपको एक नया, आप कह सकते हैं कि उसकी तरफ एक नया रास्ता जो है उस पर चलना जो है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो it's not just a theories, it is also the practical side of leadership that we are talking और discussing in Limitless Leadership Program. इसके साथ दोस्तों you can get in touch with me via Telegram, Instagram, Facebook and Twitter. So that's everything from my side. This is Prashant Mamani. I'm signing off for now. I'll see you soon. Till then, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.